Hello everyone, very very good morning. सुबह सुबह का टाइम हो रहा है और अभी सबसे पहले मैं आज अपना वीडियो शूट कर रही हूँ किचन से। तो मेरी मॉर्निंग रूटीन है, Morning to Night routine आज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले किचन में आने के बाद जो भी बर्तन बास्केट में पड़े हुए थे ना, इसको मैं अरेंज कर दे रही हूँ स्टैंड में। और किचन तो मेरा वैसे मॉर्निंग टाइम में मैं ब्रेकफास्ट बनाई थी, तो इसी वजह से अभी ये सारा कुछ क्लीन वगैरह करूँगी। और बाकी जो भी मॉर्निंग टाइम में सलाद वगैरह कट करके इनको लंच बॉक्स में दी थी ना, तो वो ऐसे ही पड़ा हुआ था छोटे वाले बास्केट में, तो उसको मैंने पॉलीथीन में डाला। और सुबह सुबह उठ गई थी, सुबह का कुछ शूट नहीं की, लेकिन ये भी है छः बजे के आसपास का कुछ क्लिप है। तो बस यहाँ पे अपने किचन की उठ जाती हूँ मैं साढ़े चार बजे, कभी चार साढ़े चार, यही मेरी टाइमिंग होती है डेली उठने की। तो बस यहाँ पे किचन के जितने भी काम थे वो मैं भी निपटाऊँगी। अभी मुझे मिल्क गर्म करना है, साथ ही साथ उसकी मलाई भी मुझे अलग करनी है, तो वो भी मुझे करना है। एंड अभी मैं नहा धो भी ली हूँ। नहा धोने के बाद थोड़े बहुत जो काम हैं वो, क्योंकि मुझे मॉर्निंग टाइम में पूजा करना होता है तो स्पर्श के उठने से पहले मैं सोचती हूँ ना कि मैं कर लूँ पूजा, उसके बाद ही फिर मैं उसको उठाऊँ ताकि मुझे भी थोड़ा सा टाइम मिल सके। तो यहाँ पे काउंटर टॉप पे जो भी चीज़ें फैली हुई थी उसको मैं हटा रही हूँ। कुछ ना कुछ तो गिरी जाती है जब भी हम काम करते हैं, तो ये एक हमारी ना किचन का पार्ट है, समझ लो किचन गंदा होना। तो बस यहाँ पे मिल्क भी अभी हो चुका है गरम, और दूसरा वाला मिल्क भी मैं अभी रख दे रही हूँ गरम होने के लिए। सब जब वो ठंडा हो जाएगा फिर मैं मलाई निकालूंगी। तो मैं लोटे में मलाई इकट्ठे करी, इससे पहले जो भी था ना उसको मैंने निकाल दिया था। बाकी जो, जो भी है तो दो तीन दिन में इस इकट्ठे हो गए ना, इसको भी दो तीन दिन में मैं इसको खौला के निकालूंगी। तो ये देखिए फर्स्ट वाला जो मिल्क है ना, इसमें से मैं अभी मलाई निकाल ले रही हूँ और देख सकते हैं काफ़ी अच्छी मलाई जम जाती है। और जैसे जैसे सर्दियाँ आएंगी ना और भी अच्छी मलाई जम जाती है, और सर्दियों में घी की क्वांटिटी भी ज़्यादा निकलती है। तो बस इसको पहले निकाल रही हूँ, खौलेगा तो और भी जम जाएगा, तो उसको भी मैं बाद में निकाल लूँगी। तो इस तरीके से मॉर्निंग मॉर्निंग का मेरा जो भी चीज़ें होती है ना, रूटीन होता है। और अब बस विंटर भी आ गया है, तो विंटर में भी हमारी एक नई सुबह, अभी तो स्वेटर पहन नहीं रहे हैं, लेकिन अब धीरे धीरे दो चार दिन में तो स्वेटर पहनना ही होगा। वैसे तो रात में ब्लैंकेट्स वगैरह तो ओढ़ के ही हम लोग सोते हैं, क्योंकि ठंडी लगती है हमारे साइड में चंडीगढ़ वगैरह में। तो इसकी भी मलाई मैं अभी निकाल ले रही हूँ, और निकालने के बाद फ्री फ्रिज में फिर से मैं इस लोटे को रख दूँगी ताकि ख़राब ना हो। अगर हम बाहर रखते हैं ना तो उसमें से स्मेल भी आती है, तो इसमें से स्मेल नहीं आएगी।
दोस्तों उसके बाद मैं अभी आ चुकी हूँ हॉल में और यहाँ पे इतने सारे स्लीपर पड़े हुए थे, जैसे इनके स्लीपर थे, स्पर्श के स्लीपर थे, तो ये सब मैं स्टैंड के आगे रख दूँगी क्योंकि रखने का जगह तो वही है, बट फिर भी ये लोग इधर उधर रख देते हैं, तो इसी वजह से ये छोटू सा स्लीपर स्पर्श का है। उसके बाद जो भी मेरा हॉल एरिया फैला हुआ है, इन सब सारी चीज़ों को मैं अरेंज करूँगी, ठीक करूँगी। स्पर्श का बैग टेबल पे पड़ा हुआ है, सबसे पहले ग्लास जो था ना उसको मैं ले जाके सिंक में रख दी, इकट्ठे सारे बर्तन वॉश करूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे मैट बिछा हुआ था, ये रात के टाइम बिछ जाता है तो इसको मैं हटा दे रही हूँ। मॉर्निंग टाइम में क्या होता है ना, जब उठती हूँ ना तो थोड़ा थोड़ा मैं झाड़ू लगा लेती हूँ, क्योंकि खाना बनाना होता है और बोलते हैं ना कि खाना बनाने के बाद ही, सॉरी झाड़ू लगाने के बाद ही खाना बनाना चाहिए, तो हॉल में थोड़ा सा किचन में मैं लगा देती हूँ। उसके बाद इस टाइम पे अपने सारे काम शुरू करती हूँ। तो मैं यहाँ पे अभी सोफ़ा कवर वगैरह भी ठीक करना है, इस पर भी सारी चीज़ें फैली हुई है। ऑफिस गए हैं तो इनके कपड़े भी यहाँ पे थे, तो इसको ले जाकर अपने जो बेडरूम वाला कबर्ड है ना उस रूम में डालूँगी फोल्ड करके। और इनके कपड़े तो हटी, अगर मुझे लगता है कि गंदा है इनका कपड़ा तो डायरेक्ट मैं वॉशिंग मशीन में डाल देती हूँ, अगर एक दिन पहने होते हैं तो फिर मैं उसको फोल्ड करके रख देती हूँ। उसके बाद मैं अभी कर ले रही हूँ सोफ़ा कवर ठीक, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा ख़राब होते हैं हमारे घर में। मैं भी कोई भी बैठता है ना तो ये सोफ़ा कवर ऐसा है ना कि इधर उधर हो जाता है, फिर अच्छा नहीं लगता है। तो सुबह दोपहर शाम एक बार और समझ लो, दो बार और समझ लो, उतनी ज़्यादा हमें ठीक करनी पड़ती है ये सोफ़ा कवर को। तो बस ये सभी ठीक ठाक हो गया है और कपड़े से थोड़ा बहुत इसको झाड़ ले रही हूँ और इसको मैं रख दे रही हूँ छोटा वाला पिलो। वैसे ना अब ये ज़्यादा यूज़ का नहीं है। एंड ये हो गया था गाइस दोपहर का टाइम और मैं अभी ढेर सारे कपड़े अभी निकाली हूँ और मैं आज अपने अलमारी का अरेंज कर रही हूँ अलमारी को। तो यहाँ पे देख सकते हो कपड़े ही कपड़े, साथ ही साथ जो गर्मियों वाले कपड़े हैं उसको मैं छाँटूंगी, मतलब उसको बेड में डालूंगी, और जो सर्दियों वाले हैं मतलब अभी जो पहन सकते हैं इसको मैं रखूँगी, बाकी सर्दियों वाले तो अभी निकाली नहीं हूँ मैं। तो मुझे जो लग रहा था कपड़े उसको मैं हटाते जा रही हूँ, क्योंकि मैं ना दे दूँगी किसी को, मेरे काम का नहीं है, जो मैं पहनती ही नहीं हूँ, फिर उसको रखे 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 समझ में नहीं आता है, रख के रह जाता है, अलमारी भरी रहती है। तो जो चीज़ें मुझे नहीं पहननी है उसको मैं हटा दे रही हूँ और गर्मियों वाले एक साइड कर दूँगी। जो मेरे शॉर्ट्स वगैरह हैं वो सब मैं बेड में डाल दूँगी, क्योंकि अभी अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एंड जो फुल टी शर्ट है, फुल कुर्तियाँ वगैरह हैं, ये सब मैं एक साइड में रखूँगी। तो ये सब करते करते ना मुझे डेढ़ से दो घंटे का टाइम लग गया था और इतना ज़्यादा ये मैशी था, मतलब अब समझ सकती हो ये बस एक अलमारी मतलब एक रैक का कपड़ा है ये सारा जितना भी है, ये डेली यूज़ वाले हैं, बाकी तो अभी मैंने निकाला ही नहीं है। तो ये एक रैक के कपड़े में इतने सारे कपड़े हैं। तो बस मैं ये लेगिंग्स देख रही थी ये काम का है कि नहीं, तो नहीं था ये, क्योंकि इसके ना थोड़ा सा कलर फेड हो गया था, ब्लैक कलर जल्दी हो जाता है ना मशीन में वगैरह में हम डालते हैं तो, तो उसको मैंने साइड कर दिया था, दे दूँगी किसी को। दो चार जैगिंग वगैरह निकली, टॉप निकला तो वो सब मैंने अलग कर दिया है। बाकी गर्मियों वाले साइड में नाइट ड्रेस वगैरह अपना अलग कर दी हूँ, क्योंकि अभी वो पहनूंगी नहीं, अभी थोड़ी थोड़ी सर्दियाँ आ ही गई हैं। और ये टॉप वगैरह ये सब एक जगह रखूँगी। तो जो भी कपड़े मेरे यहाँ पे फोल्ड हुए थे ना वो सब मैं अरेंज करते जा रही थी, अलमारी में लगाते जा रही थी। और ये वाला ही लेगिंग्स है, ये भी मुझे लगा कि रंग नहीं रख लेना चाहिए, एक ब्लैक लेगिंग्स, अभी ब्लैक लेगिंग्स और एक रेड लेगिंग्स मुझे अभी लेनी है।
एंड नाइट सूट अलग, जैगिंग अलग, टॉप अलग, कुर्ती अलग, ये सारी चीज़ें करके ऐसे मैं अरेंज कर रही थी। एंड इसी रूम में मेरा मंदिर भी है, मंदिर आप पीछे देख सकते हैं जिसमें अभी कर्टन लगा हुआ है। ये कर्टन मैंने खुद ही बनाया था, आप लोग के साथ में ब्लॉग में शेयर भी करी थी। कुछ कपड़े तो इसमें नए वाले भी मेरे आ गए थे, तो उसको मैं छांटते जा रही थी साइड में, उसको जहाँ नए कपड़े हैं ना वहाँ पे मैं रखूँगी। तो देख सकते हैं कपड़ों की ढेर मतलब बहुत हद तक यहाँ पे मैट पे खाली भी हो गया है। तो बस मैं यहाँ पे लगा दी और ये हो गया था शाम का टाइम और मैं अभी किचन में आ चुकी हूँ, मतलब अंधेरा हो चुका था और अभी मुझे सब्जी भी बनानी है, तो सब्जी परवल की सब्जी है और साथ ही साथ मुझे बर्तन वॉश करने थे, तो बर्तन मैं फटाफट से अभी कर रही हूँ वॉश। देख सकते हैं थोड़े बहुत जो बर्तन थे इसको मैं धो ले रही हूँ और सब्जी छौंक दी हूँ मैं। सब्जी भी होती रहेगा, उतने में ही स्पर्श यहाँ पे आ गया था और वो ग्लास ढूंढ रहा था। उसकी आदत है आजकल बहुत ज़्यादा ग्लास लेता है और ग्लास सजा सजा के खेलता रहता है, वो कितना भी डांटो लेकिन वो मानता ही नहीं है। तो कई बार तो वो ऊपर चढ़ के ग्लास उतार भी लेता है, एक साथ चार से पाँच ग्लास अरेंज करके रखता है। ये पता नहीं कौन सी हरकतें करता है स्पर्श। तो यहाँ पे मैं लगभग मेरे बर्तन भी अभी वॉश होने ही वाले हैं और वो बस ग्लास ही देखने के लिए यहाँ पे खड़ा था। तो गाइज़ अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और मेरे मेरे चैनल पे डेली ब्लॉग्स, डेली रूटीन यही मेरे चैनल पे आते हैं। तो यहाँ पे एक साइड में मैंने रख दिया था मिल्क गर्म होने के लिए और दूसरी साइड में मैं यहाँ पे परवल की भुजिया बना रही थी। इसमें मैं आलू भी थोड़ा सा डालूँगी और अभी उसमें नमक हल्दी कुछ भी नहीं डाली हूँ। हाफ से अधिक कुक हो जाएगा तब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक और हल्दी। मुझे प्यास लग गई थी तो अभी गुनगुना पानी भी पीने का टाइम आ चुका है, तो मैं गर्म पानी करके और बोतल में डाल देती हूँ। तो इससे ना मतलब सुबह डालो तो शाम तक चलता ही चलता है। उसके बाद बस यहाँ पे मैं अपनी मेडिसिन खा रही थी, मेडिसिन भी मैंने अभी खा लिया है और सब्ज़ी मेरी बन रही है। उसके बाद आटा गूँथने का टाइम है, दोपहर का दाल बचा हुआ है तो वो भी है, उसको मैं फ्राई कर दूँगी इस टाइम पे। और बस अभी आटा मुझे ना डब्बे का आटा भी ख़त्म हो गया था तो डब्बा भी मैंने वॉश कर दिया था। साथ ही साथ ये मूली है और खीरा है, इसको भी छीलना है सैलेड के लिए, क्योंकि इनको दोनों से तीनों टाइम जितनी बार भी अगर घर रहते हैं तीन दोपहर में भी तो खाते हैं, नहीं तो मैं लंच में भी सैलेड देती हूँ, रात में देती हूँ। और एक टाइम मतलब सुबह के टाइम नहीं हो पाता इनका ब्रेकफास्ट में, बस फ्रूट्स वगैरह कट करके दे देती हूँ। तो सैलड मैं फटाफट से अभी कट कर ले रही हूँ, उसके बाद मैं आटा गूँदूँगी। ये काम हो जाता है ना तो बाद में मुझे आलस नहीं आता है, लेकिन अगर मैं सब्ज़ी बना लूँ, रोटी बना लूँ, उसके बाद अगर मैं सैलड कट करूँ ना तो मुझे बहुत ज़्यादा आलस आती है। बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है सैलड कट करने में आलस आती है, मुझे तो आती है। तो देखिए यहाँ पे सब्ज़ी लगभग आधा से अधिक कुक हो चुका है, तो अब मैं इसमें नमक और हल्दी ऐड करूँगी। इससे सब्ज़ी ना काफ़ी क्रिस्पी बनती है। और इतनी देर में ये जो कंटेनर है ना आटा वाला, ये मैं वॉश करके सुखा ली थी दिन में ही, तो मैं इसमें अब आटा डाल दे रही हूँ क्योंकि आटा इसमें का लगभग लगभग क्या पूरा ख़त्म ही हो चुका था। और जब भी डब्बा खाली होता है उस टाइम पे मैं डब्बे को धो देती हूँ। कोई भी डब्बा हो, चाहे मसाला का हो, आटा का हो, चावल का हो, या फिर कोई भी चीज़ किचन का कोई भी कंटेनर हो, जब भी चीज़ें ख़त्म होती है मैं उसी टाइम धो के सुखा लेती हूँ, उसके बाद दूसरी चीज़ें फिल करती हूँ। तो ये मेरी हेल्प करने लगे थे क्योंकि बहुत भारी था, टेन के जी वाला पैकेट था।
तो ये मेरी बहुत सारी चीज़ों में हेल्प कर देते हैं, बट कैमरे में बहुत ही कम आते हैं। तो गाइज़ इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में। इतने देर में मेरा कॉल आ गया था तो मैं कॉल पे बात करने लगी थी और इसके बाद कोई भी ब्लॉग शूट नहीं कर पाई। Bye bye.